Hello children, hello all of you. आज हम आपकी RBSE Class-7 English का सेकंड चैप्टर करेंगे। फर्स्ट चैप्टर इसका अपलोड किया जा चुका है, यदि आपने उसे नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। ये RBSE राजस्थान बोर्ड की इंग्लिश है जो मैं करा रही हूँ आपको। तो हम, अ, क्लास सेवन्थ का इंग्लिश पढ़ा रहे हैं अभी, क्लास सेवन्थ चल रहा है। इससे पहले कि अगर आपने नहीं देखा है, अगर आप क्लास थर्ड फोर्थ फिफ्थ किसी में है तो आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, वहाँ सभी वीडियो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सेकेंड चैप्टर का नाम क्या है? My Dream School, ठीक है। ड्रीम किसको कहते हैं? ड्रीम कहते हैं सपने को। स्कूल आप जानते हैं विद्यालय को कहते हैं, और माई मतलब मेरा, ठीक है, मेरे सपनों का स्कूल। तो ये चैप्टर है मेरे सपनों के स्कूल के बारे में, ठीक है। यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में कुछ थ्री क्वेश्चन दिए गए हैं। ये क्या-क्या क्वेश्चन है? पहला आपसे पूछा गया है कि name some children from your locality who do not go to school. आपको अपनी लोकेलिटी, लोकेलिटी कहते हैं जहाँ पर आप रहते हैं, ठीक है, जिस एरिया में आप रहते हैं वहाँ पर अगर कोई ऐसे बच्चे हैं जिन्हें आप जानते हैं कि वो स्कूल नहीं जा रहे हैं, तो आपको यहाँ पर उनके नाम लिखने हैं। नेम मतलब नाम लिखने हैं, सम मतलब कुछ, चिल्ड्रन कहते हैं बच्चों को, कुछ बच्चों के आपको नाम लिखने हैं। फ्रॉम योर लोकेलिटी, ठीक है, आपकी एरिया के, आपको अपनी एरिया में जिन्हें कि who do not go to school, जो ऐसे बच्चे जो स्कूल ना जाते हों, ठीक है, ऐसे बच्चों के आपको नाम लिखने हैं। यदि आप ऐसे कोई बच्चों को जानते हैं जो स्कूल नहीं जा रहे हैं तो आपको उनके नाम यहाँ पर लिख देने हैं। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है? सेकंड क्वेश्चन है what is the reason for it. और वो आपने फर्स्ट क्वेश्चन बताया कि वो बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, अब सेकंड में आपको रीजन बताना है कि वो स्कूल क्यों नहीं जा रहे हैं, ठीक है, कारण बताना है, रीजन कहते हैं कारण को, ठीक है। तो उनके स्कूल ना जाने का कारण हो सकता है, हो सकता है उनके पेरेंट्स जो है उनके स्कूल जाने की फीस उनके पास ना हो अपने बच्चों के स्कूल भेजने की, या जो भी कारण आपको लगता है वो आप यहाँ पर आपको लिख देना है। ओके, थर्ड क्वेश्चन है what is our duty toward such children, ठीक है, ऐसा अगर कोई बच्चा है जो स्कूल नहीं जा पा रहा है तो उसके लिए हमारी क्या जिम्मेदारी है। अवर ड्यूटी मतलब हमारी क्या जिम्मेदारी हो सकती है उस बच्चे के लिए कि वो भी स्कूल जा सके, ठीक है, क्योंकि स्कूल जाना सबका अधिकार होता है, हर बच्चे को स्कूल जाना चाहिए, हर बच्चे को पढ़ाई करनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई बच्चा किसी कारणवश स्कूल नहीं जा सकता है तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए, ठीक है। तो आपको यहाँ पर लिखना है कि आप किस तरह से उसकी हेल्प कर सकते हैं, ठीक है।
चलिए चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम इसके कुछ वर्ड मीनिंग देख लेते हैं जो हार्ड वर्ड आपके आएंगे चैप्टर में, ठीक है। तो चलिए पहले मैं आपको मीनिंग रिवाइज करा देती हूँ ताकि आपको चैप्टर समझने में आसानी हो जाए, ठीक है। तो चलिए मीनिंग इसकी देख लेते हैं, क्या क्या मीनिंग इसमें आ सकती है। फर्स्ट है मैसिव, ठीक है, मैसिव इसमें आ सकता है। तो मैसिव का क्या मतलब होता है? राजमिस्त्री। मैसिव का मतलब क्या होता है? राजमिस्त्री, ठीक है, जो काम करने वाले होते हैं, ठीक है। तो मैसिव कहते हैं राजमिस्त्री को। ऐसी वेजेज, वेजेज को कहते हैं मजदूरी को, ठीक है। जो लोग दिन भर कार्य करते हैं उनके बदले उन्हें कुछ पैसे मिलते हैं, तो वेजेज कहते हैं मजदूरी को, ठीक है। टू मैनेज, टू मैनेज का मतलब क्या होता है? व्यवस्था करना, ठीक है। टू मैनेज का मतलब होता है व्यवस्था करना। हाउस होल्ड, हाउस होल्ड का मतलब क्या होता है? घर के कार्य, ठीक है। हाउस होल्ड का मतलब होता है घर का कार्य या घर का खर्च, ठीक है। असिस्ट, असिस्ट का मतलब क्या होता है? सहायता करना, ठीक है। असिस्ट मतलब सहायता करना। टू लेफ्ट, टू लेफ्ट का मतलब होता है बची हुई, ठीक है। टू लेफ्ट मतलब जो कुछ बचा हुआ है। लिमिटेड, लिमिटेड का मतलब होता है सीमित, ठीक है। लिमिटेड का मतलब क्या है? सीमित। अर्निंग कहते हैं कमाई को, ठीक है। अर्निंग का मतलब क्या है? कमाई। नीड्स, नीड्स कहते हैं आवश्यकता होती है, ठीक है। नीड्स कहते हैं आवश्यकता को। और एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस किसे कहते हैं? एक्सपेंसेस का मतलब होता है खर्च, ठीक है। एक्सपेंसेस कहते हैं खर्च को। इनकी आप मीनिंग के साथ साथ स्पेलिंग भी लर्न करेंगे, ठीक है। कैन अफोर्ड स्कूलिंग, ठीक है, क्या मतलब हुआ? कैन अफोर्ड स्कूलिंग, स्कूल का खर्च वहन कर सकना, मतलब स्कूल का खर्च उठा सकना। जब बच्चे स्कूल जाते हैं तो फीस भी चाहिए, उनकी बुक कॉपी किताबें भी चाहिए, ठीक है, और उनकी यूनिफॉर्म भी चाहिए, तो इन सारे खर्चों को अफोर्ड कर सकना, उन्हें उठा सकना। To go to school, to go to school का क्या मतलब है? To go to a school, शिक्षा के लिए स्कूल जाना, ठीक है। बच्चे पढ़ाई करने स्कूल जाते हैं। वियरर, वियरर का क्या मतलब है? वियरर मतलब होता है सहन करना, ठीक है। B E A R, bearer मतलब है सहन करना। कंसीडर, कंसीडर का मतलब है विचार करना, ठीक है। C O N S I D E R, consider मतलब विचार करना। अफोर्ड, अफोर्ड का मतलब होता है बहन करना। यहाँ भी हमने देखा था अफोर्ड, अफोर्ड का मतलब होता है बहन करना, ठीक है। अफोर्ड मतलब बहन करना। टू रिलैक्सिंग, टू रिलैक्सिंग का मतलब क्या है? आराम कर रहा है या आराम करना, ठीक है। टू रिलैक्सिंग का मतलब है आराम करना, ठीक है। रिलैक्सिंग का मतलब होता है आराम, तो टू रिलैक्सिंग का मतलब है आराम करना, ठीक है।
को लेबरर, को लेबरर का क्या मतलब होता है? को आप सीओ को अलग पढ़ेंगे और लेबरर अलग पढ़ेंगे, ठीक है। को लेबरर का मतलब है साथ में कार्य करने वाले मजदूर, ठीक है। को लेबरर का मतलब है साथ में कार्य करने वाले मजदूर। लंच आवर, लंच आवर का क्या मतलब होता है? लंच आवर का मतलब होता है दोपहर के भोजन का समय, ठीक है। सीम वरीड, सीम वरीड का मतलब क्या होता है? चिंतित दिखाई देना। सीम का मतलब होता है दिखाई देना, वरीड कहते हैं चिंता को, ठीक है। तो सीम वरीड का मतलब है चिंतित दिखाई देना। एक्सप्रेस्ड, एक्सप्रेस्ड का मतलब क्या है? एक्सप्रेस मतलब अभिव्यक्ति करना, ठीक है। एक्सप्रेस्ड का मतलब है अभिव्यक्ति करना। एक्सप्रेस्ड मतलब अभिव्यक्त करना। E X P R E double S E D, expressed मतलब अभिव्यक्ति करना। टू वरी, टू वरी का मतलब क्या होता है? चिंतित होने से, ठीक। टू वरी, वरी मतलब चिंता होती है, चिंतित होना, टू वरी मतलब चिंतित होना, ठीक है। आर अवेयर, आर अवेयर का क्या मतलब है? जानते हो। अवेयर का मतलब जानना होता है, आर अवेयर मतलब जानते हो। रिसोर्सेज, रिसोर्सेज कहते हैं साधन को, ठीक है। रिसोर्सेज का मतलब क्या है? साधन। चार्ज, चार्ज का मतलब होता है स्कूल या माँगता है, ठीक है। चार्ज का मतलब यहाँ पर मांगना है या स्कूल है। कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव का मतलब क्या है? सहयोगी, ठीक है। कोऑपरेटिव का मतलब होता है सहयोगी। नॉकिंग, नॉकिंग का मतलब होता है खटखटाना, ठीक है। K N O C K I N G, knocking का मतलब होता है खटखटाना। पॉइंटिंग टू, पॉइंटिंग टू का मतलब होता है की ओर इशारा करते हुए, ठीक है। पॉइंटिंग टू का मतलब क्या है? की ओर इशारा करते हुए। मैस हम पहले ही देख सक चुके हैं। मैसन का मतलब होता है राज मिस्त्री, ठीक है। मैसन का मतलब क्या है? राजमिस्त्री। To get admitted, to get admitted का क्या मतलब है? प्रवेश दिलाना, ठीक है। टू गेट एडमिटेड मतलब प्रवेश दिलाना। फ्रैंकली, फ्रैंकली का मतलब है स्पष्ट रूप से, ठीक है। फ्रैंकली का मतलब क्या है? स्पष्ट रूप से। फुलफिल, फुलफिल का मतलब है पूरा करना। विश, विश कहते हैं इच्छा को। आई डोंट हैव, ठीक है। आई डोंट हैव का क्या मतलब है? मेरे पास नहीं है, ठीक है। आई डोंट हैव मेरे पास नहीं है। सफिशिएंट का क्या मतलब है? सफिशिएंट का मतलब है पर्याप्त, ठीक है। सफिशिएंट का मतलब क्या है? पर्याप्त। मीन्स का मतलब होता है साधन, ठीक है। यहाँ पे मीन्स का मतलब कारण भी होता है, यहाँ पे साधन है। टू पे का मतलब होता है देने के लिए, ठीक है। टू पे मतलब देना।
Is that all, is that all का क्या मतलब है? Is that all का मतलब है क्या यही बात है, ठीक है। Is that all का मतलब है क्या यही बात है, बस इतनी सी बात, ठीक है, क्या यही बात है या बस इतनी सी बात। Is that all. Issue का मतलब होता है मुद्दा, ठीक है। Can get admitted, ये हम पहले ही देख चुके हैं। Can get admitted का मतलब होता है दाखिला करा सकते हो, ठीक है। Can get admitted मतलब दाखिला करा सकते हो। एट ऑल का मतलब है बिल्कुल, ठीक है। गवर्नमेंट का मतलब सरकार होती है। टू प्रोवाइड, टू प्रोवाइड का मतलब है प्रदान करना या दिलवाना, ठीक है। फ्री एजुकेशन, फ्री एजुकेशन का मतलब होता है निःशुल्क शिक्षा, ठीक है। फ्री एजुकेशन का मतलब क्या है? निःशुल्क शिक्षा। क्राइटेरियन, क्राइटेरियन का क्या मतलब है? C R I T E R I O N, criterion मतलब है कसौटी, ठीक है। क्राइटेरियन का मतलब क्या है? कसौटी या शर्त। R T E, R T E का मतलब क्या है? राइट टू एजुकेशन, ठीक है, शिक्षा का अधिकार। लॉ, लॉ कहते हैं कानून को। एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली मतलब बिल्कुल, ठीक है, एब्सोल्युटली मतलब बिल्कुल। Absolutely, A B S O L U T E L Y, absolutely मतलब होता है बिल्कुल, ठीक है। तो एब्सोल्युटली का मतलब क्या है? बिल्कुल। इंसिस्ट, इंसिस्ट का मतलब होता है जोर देती हुई, ठीक है, जोर देना। इंसिस्ट मतलब जोर देना, किसी बात पर जोर देकर कोई बात कहना इंसिस्ट कहना कहलाता है। All over the country, all over the country का मतलब क्या है? पूरे देश में। ओइंग टू, ओइंग टू का क्या मतलब है? ओइंग टू का मतलब है के कारण, ठीक है, ओइंग टू का मतलब है के कारण। लॉ, लॉ किसको बोलते हैं? लॉ का मतलब निम्न, लो का मतलब यहाँ पे क्या है? एल ए डब्ल्यू लॉ का मतलब कानून होता है, एल ओ डब्ल्यू लो का मतलब होता है निम्न, ठीक है, या खराब। फाइनेंशियल, फाइनेंशियल का मतलब होता है आर्थिक, ठीक है, आर्थिक, फाइनेंशियल मतलब आर्थिक। स्टेटस कहते हैं स्थिति को, ठीक है, स्टेटस का मतलब क्या है? स्थिति। दैट चार्ज, दैट चार्ज का मतलब होता है जो वसूल करते हैं, ठीक है, दैट चार्ज का मतलब क्या है? जो वसूल करते हैं। ह्यूज, ह्यूज का मतलब क्या है? बड़ी, ठीक है, ह्यूज का मतलब बहुत बड़ा होता है। अमाउंट, अमाउंट का मतलब होता है धनराशि। हैज इंक्लूडेड, हैज इंक्लूडेड का मतलब क्या है? जोड़ दिया है, ठीक है, हैज इंक्लूडेड मतलब जोड़ दिया है। क्लोज, क्लोज का क्या मतलब है? C L A U S E, clause मतलब कानूनी धारा, ठीक है, क्लोज कहते हैं कानूनी धारा को, क्लोज का मतलब कानूनी धारा। अंडर विच, अंडर विच का क्या मतलब है? जिसके अधीन, किसी के अधीन होना, अंडर विच मतलब जिसके अधीन। एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस किसे कहते हैं? एक्सपेंसेस कहते हैं खर्चे को, ठीक है, एक्सपेंसेस कहते हैं खर्चे को। पेज कहते हैं देती है, ठीक है, पेज मतलब देना।
के जी बी और वी का क्या मतलब है? के का मतलब कस्तूरबा, जी का मतलब गांधी, वी का मतलब बालिका और वी का मतलब विद्यालय, ठीक है। कस्तूरबा गांधी विद्यालय। रेजिडेंशियल, रेजिडेंशियल का मतलब होता है आवासीय, ठीक है, जहां पर बच्चे रह सकते हैं। रेजिडेंशियल मतलब आवासीय। Set up by, set up by का क्या मतलब है? सेट अप बाय का मतलब है द्वारा स्थापित किए गए, ठीक है। सेटअप बाय का मतलब है द्वारा स्थापित किए गए। टू इनहेंस, टू इनहेंस का क्या मतलब है? बढ़ावा देने के लिए। टू इनहेंस मतलब बढ़ावा देने के लिए। रूरल, रूरल का मतलब क्या है? रूरल का मतलब होता है ग्रामीण, ठीक है। रूरल का मतलब क्या है? ग्रामीण। फीमेल, फीमेल किसे कहते हैं? Female literacy, female literacy, female literacy का मतलब होता है स्त्री शिक्षा, ठीक है। फीमेल लिटरेसी, लिटरेसी कहते हैं शिक्षा को, ठीक है। फीमेल स्त्री को कहते हैं, तो फीमेल लिटरेसी का मतलब है स्त्री की शिक्षा। बर्थ सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट का क्या मतलब है? जन्म प्रमाण पत्र, ठीक है। बर्थ सर्टिफिकेट जन्म प्रमाण पत्र। You mean, you mean का क्या मतलब है? आपका मतलब है, ठीक है। You mean मतलब आपका मतलब है। द वन, द वन किसे कहते हैं? वह जो, ठीक है। The one का मतलब वह जो। टचेस, ठीक है, टचेस का क्या मतलब है? स्पर्श करना, टच करना कहते हैं ना, स्पर्श करना, छूना। हैव फुलफिल्ड, हैव फुलफिल्ड मतलब पूरा कर दिया, ठीक है। हैव फुलफिल्ड मतलब पूरा करना। गेट रेडी, गेट रेडी का मतलब तैयार हो जाती है या तैयार होना। एक्साइटमेंट, एक्साइटमेंट का मतलब होता है उत्तेजना, उत्साह, ठीक है, एक्साइटमेंट कहलाता है। See her off to school, see her off to school का क्या मतलब है? वे उसे स्कूल जाते हुए विदाई देते हैं, ठीक है। See her off to the school, वे उसे स्कूल जाते हुए विदाई देते हैं। वेव, वेव का मतलब होता है हिलाना, हाथ हिलाते हैं ना, हाथ हिला के किसी को विदा करते हैं। रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स का मतलब होता है जवाब में, ठीक है, जवाब में कोई बात कहना। नाइस का मतलब अच्छा होता है। Dream School का मतलब सपनों का स्कूल, ठीक है। I hope ये मीनिंग आपको समझ में आ गए होंगे। चलिए अब स्टोरी पढ़ते हैं हम, तो आप इसको, अब आपको सारी स्टोरी समझ में आ जाएगी क्योंकि आपको मीनिंग पहले ही पता चल चुके हैं। Janaki Lal is a mason, Janaki Lal एक राजकीय मजदूर था, ठीक है। जानकी लाल जो था वो एक राजकीय मजदूर था, ठीक है। तो Janaki Lal is a massive. Being poor it is difficult for him to manage his household.
विद इन हिज वेज, ठीक है, पुअर, पुअर कहते हैं गरीब को, ठीक है, बीइंग पुअर क्योंकि वो एक गरीब मजदूर था, ठीक है, इट इज डिफिकल्ट उसके लिए मुश्किल था, डिफिकल्ट कहते हैं मुश्किल को, ठीक है, उसके लिए मुश्किल था फॉर हिज मैनेज कि वो मैनेज कर पाए, वो व्यवस्था कर पाए his household without his wage, ठीक है, बिना अपनी कमाई के, बिना अपनी मजदूरी के वो अपने घर को चला पाए, ये उसके लिए मुश्किल काम था। ही हैज अ सन, उसका एक बेटा था, एंड अ डॉटर, और एक बेटी थी, ठीक है, डॉटर कहते हैं बेटी को, सन कहते हैं बेटे को, उसकी एक बेटी और एक बेटा था। He keep his son to assist him in his work, जो उसका बेटा था वो उसके काम में उसकी मदद करता था, ठीक है। Janaki Lal and his son Mangu, जो जानकी लाल था उसका बेटा Mangu, are getting ready to go work, वो दोनों काम पर जाने के लिए तैयार हो रहे थे, ठीक है। रेडी मतलब तैयार होना, गो मतलब जाने के लिए, किस पे, वर्क मतलब अपने काम पे, ठीक है। Janaki Lal are you ready Mangu, Janaki Lal Mangu से कहता है कि मंगू क्या तुम तैयार हो चलने के लिए। ये देखो ये जानकी लाल है, ठीक है, वो जाने के लिए तैयार है, ये बेटा है उसका जो खाना खा रहा है, वो इनसे पूछ रहे हैं क्या मंगू तुम चलने के लिए तैयार हो। मंगू, तो मंगू क्या कहता है उसका बेटा, यस बापू, हाँ पिताजी, I am coming, मैं आ रहा हूँ। क्या कहता है वो कि हाँ पिताजी, I am coming, मैं आ रहा हूँ। Only this last chapati is left, केवल लास्ट चपाती, केवल आखिरी रोटी बची हुई है, ठीक है, वो खाना खा रहा है ना, तो उसकी लास्ट चपाती बची है, आखिरी रोटी बची है, तो कहता है कि केवल लास्ट चपाती बची हुई है, लेफ्ट मतलब बचना, लास्ट मतलब आखिरी, ठीक है। Janaki Lal don't forget to bring your lunch box, तो जानकी लाल कहते हैं कि अपना लंच बॉक्स, अपना खाने का डब्बा लाना मत भूलना। फॉरगेट मतलब भूलना, ब्रिंग मतलब ले चलना, योर लंच बॉक्स कहते हैं खाने के डब्बे को, ठीक है। तो जानकी लाल उससे कहते हैं कि अपना खाने का डब्बा ले चलना मत भूलना। मंगू, मंगू कहता है comes out of the house, जो मंगू था कम्स आउट मतलब आता है, ऑफ द हाउस घर से बाहर आता है। हिज मदर गौरी, जो उसकी माता है जिनका नाम गौरी है, कम्स आउट विद हिम, वो भी उसके साथ बाहर आती हैं, ठीक है, आउट का मतलब होता है बाहर। गौरी टू जानकी लाल लिसन, जान गौरी कहती हैं जानकी लाल से सुनिए, लिसन मतलब सुनना। मंगूज बापू, वो कहती हैं मंगू के पिताजी जरा सुनिए। अवर विद्या, हमारी विद्या, विद्या जो कि, अ, जानकी लाल की बेटी है, ठीक है, उसका नाम विद्या है।
He is asking me to send her to school. वो कहती हैं मंगू के बापू जरा सुनिए, हमारी बेटी जो विद्या है वो स्कूल जाने के लिए कह रही है। वो कहती है कि मुझे स्कूल जाना है, ठीक है। सेंड हर टू स्कूल, वो स्कूल जाने की इच्छा कर रही है, ठीक है। तो जानकी लाल, जानकी लाल कहते हैं नो गौरी, नहीं गौरी, नो। वो कहते हैं नो गौरी नो, नहीं गौरी नहीं, वी कांट डू दैट, हम ये नहीं कर सकते, ठीक है। डू मतलब करना, कांट मतलब नहीं, वी मतलब हम, हम ये नहीं कर सकते। वी हैव लिमिटेड अर्निंग, क्योंकि जो हमारी कमाई है वो लिमिटेड है, वो सीमित है। लिमिटेड कहते हैं सीमित को, ठीक है। अर्निंग कहते हैं कमाई को। तो वो कहते हैं हम इसे स्कूल नहीं भेज सकते क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं है, हमारी कमाई लिमिटेड है, सीमित है, ठीक है। Sending Vidya to school need high expenses, ठीक है। वो कहते हैं अगर विद्या को स्कूल भेजना बहुत महँगा पड़ेगा, ठीक है। हाई मतलब बहुत ज़्यादा, एक्सपेंसिव कहते हैं खर्चे को, ठीक है। वो कहते हैं नीड मतलब आवश्यकता, ठीक है। वो कहते हैं कि विद्या को स्कूल भेजने के लिए बहुत सारे पैसों की आवश्यकता पड़ेगी। मंगू, मंगू कहता है यस माँ, हाँ माँ, I too didn't go to any school. वो कहता है मैं भी तो किसी स्कूल नहीं गया, ठीक है। मंगू बोलता है हाँ माँ, मैं भी तो किसी स्कूल नहीं गया। Only rich man can afford schooling, कहता है केवल अमीर लोग, ओनली मतलब केवल, रिच कहते हैं अमीर को, मैन कहते हैं आदमियों को, ठीक है। तो वो कहता है केवल जो अमीर आदमी होते हैं वो ही स्कूल का खर्च उठा सकते हैं, ठीक है। अफोर्ड कहते हैं उठाना, ठीक है। गौरी, गौरी कहती है but Vidya's other friends are going to school, लेकिन गौरी कहती है कि लेकिन विद्या के जो दूसरे दोस्त हैं, फ्रेंड कहते हैं दोस्तों को, अदर मतलब दूसरे, वो कहती है विद्या के जो दूसरे दोस्त हैं वो तो स्कूल जाते हैं। Too she also has a desire to go to school, और विद्या के भी स्कूल जाने की इच्छा है, डिजायर कहते हैं इच्छा को, ठीक है। तो वो कहती है विद्या की भी स्कूल जाने की इच्छा है क्योंकि विद्या के दूसरे दोस्त भी स्कूल जाते हैं, ठीक है। अब जानकी लाल, जानकी लाल क्या कहते हैं, ये देखो जानकी लाल हैं, ठीक है। ये कहते हैं आई डोंट नो, वो कहते हैं मैं नहीं जानता, आई डोंट नो मतलब मैं नहीं जानता, how to manage all this, इन सब चीज़ों को मैं कैसे मैनेज करूँगा, इन सब चीज़ों को मैं कैसे व्यवस्थित कर पाऊँगा, मैं ये बात नहीं जानता हूँ। You know, तुम, तुम्हें तो पता है, नो मतलब जानना, यू मतलब वो अपनी पत्नी से कहते हैं कि तुम तो जानती हो। Nobody from our family has even attended a school. वो कहते हैं नोबडी कोई भी नहीं, नोबडी कहते हैं कोई भी नहीं, फ्रॉम अवर फैमिली हमारे परिवार से, ठीक है, कहते हैं हमारे परिवार से कोई भी स्कूल नहीं गया है, ठीक है। इवन अटेंडेड अ स्कूल, कोई भी हमारे परिवार से स्कूल नहीं गया है। I can't bear with this new expenses, वो कहते हैं आई कांट बियरर, मैं नहीं बियरर कर सकता, मैं बियरर नहीं कर सकता, मैं नहीं उठा सकता, बियरर कहते हैं उठाने को, खर्च को, विद हिज न्यू एक्सपेंसेस, जो ये नया खर्च है इसे मैं नहीं उठा सकता, ठीक है। एक्सपेंड, एक्सपेंड जो कहते हैं खर्च को, एक्सपेंसेस मैंने बताया था जो महँगा खर्च होता है, वो कहते हैं इस नए खर्च को मैं नहीं उठा सकता। गौरी, गौरी कहती है but if you could, Gauri कहती है यदि आप कर सकें, ठीक है। तो गौरी क्या कहती है उससे, थोड़ा सा वो, थोड़ा निराश होकर कहती हैं देख लीजिए यदि आप कर सकें, व्हाट इफ़ यू कुड, यदि आप कर सकें। और जानकी लाल, तो जानकी लाल क्या कहते हैं, okay I will consider if we can afford, वो कहते हैं मैं सोचूँगा यदि मैं कर पाया तो, ठीक है। वो उनसे कहते हैं ओके आई विल, ठीक है। तो वो कहते हैं कि मैं विचार करूँगा अगर मैं इस खर्च का वहन कर पाया, ये खर्च उठा पाया। Janaki Lal is relaxing with a co labourer Sugam. अब जो जानकी लाल थे वो आराम कर रहे थे, रिलैक्सिंग मतलब थोड़ा सा आराम कर रहे थे, विद अ को लेबरर सुगम, वो अपने साथ काम करने वाले को लेबरर कहते हैं जिनके साथ काम कर रहे थे, अपने साथ काम करने वाले सुगम के साथ वो लेटे थे, आराम कर रहे थे। During the lunch hours, lunch के समय, ठीक है, दोपहर के भोजन के समय वो थोड़ा सा आराम कर रहे थे। सुगम, तो सुगम कहता है Janaki you seem worried today, तो जान सुगम कहता है जानकी आज तुम कुछ परेशान दिखाई दे रहे हो। सीम मतलब दिखाई देना, वरीड कहते हैं परेशान, टुडे मतलब आज। तो वो कहता है आज आप कुछ परेशान से दिखाई दे रहे हैं। इज एवरीथिंग ऑल राइट, वो कहता है क्या सब कुछ ठीक है, ठीक है। एवरीथिंग कहते हैं सब कुछ, ऑल राइट मतलब सही है। वो पूछता है क्या सब कुछ सही है। जानकी लाल, तो जानकी लाल कहते हैं this morning my daughter expressed her desire to go to school. तो वो उससे बताते हैं कि आज सुबह मेरी बेटी ने, माई डॉटर मतलब मेरी बेटी ने, एक्सप्रेस्ड हर डिजायर, उसने अपनी इच्छा जताई, डिजायर कहते हैं इच्छा को, और कहते हैं कि आज सुबह मेरी बेटी ने अपनी इच्छा जताई कि वो स्कूल जाना चाहती है, ठीक है। Sugam then what is there to worry. Sugam कहता है देन यही तुम्हारे परेशानी का कारण है। Send her to village school. तो वो कहता है आप गांव के स्कूल में उसे भेज दीजिए। विलेज कहते हैं गांव, ठीक है। तो कहते हैं कि उसे गांव के स्कूल में आप भेज दीजिए, इसमें परेशानी की क्या बात है। जानकी लाल, जानकी लाल कहता है you are aware of my limited resources, ठीक है। तो जानकी लाल कहता है तुम तो जानते हो, अवेयर मतलब जानकारी होना, लिमिटेड कहते हैं सीमित को, ठीक है, रिसोर्सेज बोलते हैं साधन को। तो जानकी लाल कहते हैं तुम तो हमारे लिमिटेड साधन को, सीमित साधनों को जानते हो। And a big sum of fees that the school charge, जो स्कूल है वो बहुत ज़्यादा फीस के, फीस मांगते हैं, बहुत ज़्यादा उनकी, उनका चार्ज होता है फीस का। फीस कहते हैं जो आप स्कूल में पैसे देते हो ना पढ़ाई के बदले, ठीक है। तो वो कहते हैं कि स्कूल में जो फीस चार्ज की जाती है वो बहुत ज़्यादा है। सुगम, सुगम, सुगम कहता है let's go to Jagdish ji. तो सुगम कहता है चलो जगदीश जी के पास चलते हैं, मास्टर साहब जो कि मास्टर साहब हैं ऑफ our village school. तो वह कहता है जगदीश जी जो कि हमारे स्कूल के मास्टर साहब हैं, हमारे गांव के स्कूल के मास्टर साहब हैं, उनके पास चलते हैं। He can help us solve our problem. वो कहते हैं कि वो हमारी इस समस्या को सुलझाने में हमारी वो मदद करेंगे। He is quite cooperative, वो बहुत ज़्यादा सहयोगी हैं। कोऑपरेटिव मतलब सहयोगी होना। आफ्टर the days work, अब काम के बाद, ठीक है, Sugam and Janaki Lal went to meet Mister Jagdish Sharma. अब जो काम करने के बाद जो सुगम था और जानकी लाल था वो दोनों ही मीट मतलब मिलने गए। जो जगदीश शर्मा जो मास्टर साहब थे गांव के स्कूल के, द विलेज स्कूल मास्टर जो गांव के स्कूल के मास्टर साहब थे, उन दोनों, वो दोनों जो थे उनसे मिलने गए। सुगम नॉकिंग एट डोर, सुगम जो था उसने दरवाजा खटखटाया। नॉकिंग मतलब खटखटाना, डोर कहते हैं दरवाजे को। Master ji are you there, वो कहता है मास्टर जी क्या आप यहाँ हैं। मिस्टर शर्मा, तो जो मास्टर जी थे mister Sharma, yes who are, तो वो कहते हैं यस मैं यही हूँ, आप कौन हैं, कौन है वहाँ पर, हुज दियर, वहाँ पे कौन है। सुगम, सुगम कहता है सर I am सुगम, मैं सुगम हूँ। My son Manu is your student, हमारा बेटा जो मनु है वो आपका विद्यार्थी है। पॉइंटिंग टू जानकी लाल, जानकी लाल की तरफ इशारा करते हुए, he is my friend Janaki Lal, वो कहते हैं कि ये मेरा दोस्त जानकी लाल है। He want to ask your something, ये आपसे कुछ जानना चाहता है। मिस्टर शर्मा, अब मिस्टर शर्मा कहते हैं yes Janaki Lal, how can I help you, मैं आपकी किस प्रकार से मदद कर सकता हूँ।
ठीक है, ये देखिए, ये यहाँ पे मास्टर जी हैं और ये दोनों बैठे हुए हैं। एक जानकी लाल है, उसका दोस्त है। तो जानकी लाल, जानकी लाल बोलता है, मास्टर साहब I am a poor mason, मैं एक गरीब मजदूर हूँ। ठीक है, I am a poor mason, मैं एक गरीब राजमिस्त्री हूँ। I want to get my daughter admitted to a school, मैं अपनी बेटी को स्कूल भेजना चाहता हूँ। बट लेकिन मिस्टर शर्मा, तो मिस्टर शर्मा कहते हैं, मास्टर साहब कहते हैं, yes speak out everything frankly, तो कहते हैं तुम साफ साफ सारी बात बताओ। ठीक है, एवरीथिंग कहते हैं सब कुछ। ठीक है, जानकी लाल, जानकी लाल कहता है my daughter Vidya want to go to school, मेरी जो डॉटर विद्या है, मेरी बेटी विद्या है, वो स्कूल जाना चाहती है, स्कूल आना चाहती है। बट I don't know, लेकिन मैं नहीं जानता, how I can fulfil her wishes, उसकी इच्छा को मैं कैसे पूरा करूँ। विशेस कहते हैं इच्छा को, फुलफिल मतलब पूरा करना। I don't have sufficient means to pay her fee, मैं उसकी फीस को देने में असमर्थ हूँ। ठीक है, मैं उसकी फीस नहीं दे सकता। ठीक है, मैं उसकी फीस नहीं दे सकता, मैं नहीं जानता है कि उसकी इच्छा मैं कैसे पूरी करूँ। ठीक है, मिस्टर शर्मा, मिस्टर शर्मा कहते हैं is that all, it's not a big issue these day, वो कहते हैं ये आज के समय में ये बड़ी समस्या नहीं है। सफिशिएंट मतलब ये होता है यहाँ पे पर्याप्त। ठीक है, सफिशिएंट पहले ही मैं बता चुकी हूँ, इसका मतलब होता है पर्याप्त। ठीक है, इज दैट ऑल का मतलब है, वो कहते हैं बस यही बात है क्या, इज दैट ऑल बस यही बात है। It's not a big issue these day, आजकल ये बड़ी समस्या नहीं है। You can get Vidya admitted to any government school, वो कहते हैं किसी भी सरकारी स्कूल में आप विद्या का एडमिशन करा दीजिए। You have to pay no fee at all, वो कहते हैं आपको कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी। You have to pay no fees at all, आपको यहाँ तक कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी। It's to, it's the duty of the government to provide free education to every child up to the class eighth. वो कहते हैं ये गवर्नमेंट यानी कि सरकार की जिम्मेदारी है, ड्यूटी कहते हैं जिम्मेदारी को, ठीक है, गवर्नमेंट के सरकार को, ये सरकार की जिम्मेदारी है प्रोवाइड करना, देना, ठीक है, मुहैया कराना, फ्री एजुकेशन मुफ्त शिक्षा, एवरी चाइल्ड हर एक बच्चे को एट्थ तक, ठीक है, क्लास आठ तक हर एक बच्चे को फ्री शिक्षा देना सरकार की जिम्मेदारी है। The only criterion is the age of the child which should be from six to fourteenth year. तो कहते हैं केवल इसके, इसका क्राइटेरिया क्या है, केवल बच्चा जो है उसकी उम्र छः साल से चौदह साल होनी चाहिए, बस यही एक बात है, बाकी एट्थ तक बच्चे फ्री में एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं। Have you ever heard of R T I, ठीक है, आर टी ई, वो कहते हैं क्या आपने आर टी ई के बारे में सुना है? हर्ड मतलब सुनना, ठीक है, क्या आपने आर टी ई के बारे में सुना है? तो सुगम कहता है yes it is some law books of education. तो वो कहता है ये यस मैंने सुना है, ये कुछ लॉ है, कानून है, बुक्स ऑन एजुकेशन, एजुकेशन के बारे में, शिक्षा के विषय में कुछ कानून है। मिस्टर शर्मा, मिस्टर शर्मा कहते हैं yes you are absolutely right, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। एब्सोल्युटली मतलब बिल्कुल, राइट मतलब सही, ठीक है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। Sugam, it insist on free education for children from six to fourteenth year of age all over the country. वो कहते हैं देश के सभी बच्चों को, पूरे देश के सभी बच्चों को, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को ये फ्री एजुकेशन, फ्री शिक्षा देने के लिए इंसिस्ट करता है, जोर देता है, ठीक है। They get free education, free, free book and mid day meal also. वो कहते हैं फ्री शिक्षा के साथ साथ आपको फ्री बुक्स भी मिलेंगी और दोपहर का भोजन भी मिलेगा। मिड डे मील का मतलब दोपहर का भोजन। Vidya may get a free uniform owing to your low financial status. वो कहते हैं विद्या को फ्री में यूनिफॉर्म भी मिलेगी, फ्री में उसको ड्रेस भी मिलेगी, क्योंकि आपकी जो फाइनेंशियल स्टेटस आपका है, जो आर्थिक स्थिति है वो कमज़ोर है। लो मतलब कमज़ोर होना। It is the private school that charge huge amount of fee from student. वो कहते हैं, बताते हैं कि ये केवल जो प्राइवेट स्कूल हैं वही बच्चों से बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं फीस के तौर पर, ठीक है। Even the RTE has include a clause under which 25% of poor and deprived students such be given admissions to private school. वो कहते हैं यहाँ तक कि जो आरटीई है उसने शामिल किया है, इंक्लूड मतलब शामिल करना, अपने क्लोज में शामिल किया है कि जो 25%, 25% जो गरीब बच्चे हैं उन्हें प्राइवेट स्कूलों में भी दाखिला दिया जाएगा, उस, उनका खर्च सरकार उठाएगी, ठीक है। The government pays their fee and other expenses, और जो गवर्नमेंट है वो उनकी फीस भी देगी और उनके दूसरे खर्चे भी सरकार देगी। Even there are K G V V residential school, वो कहते हैं जो अभी हमने पढ़ा था कस्तूरबा, केस क्या है, कस्तूरबा जी से गांधी, ठीक है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, ठीक है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जो रेजिडेंशियल है, आवासीय है, school setup by the government for the education of the girl to enhance rural female literacy. वो कहते हैं यहाँ तक कि कस्तूरबा गांधी जो बालिका विद्यालय है उसे सरकार ने लड़कियों की शिक्षा के लिए इसे बनाया है, ठीक है। जो आवासीय स्कूल है कस्तूरबा गांधी, उसे किस लिए सेटअप किया है सरकार ने, जो गर्ल्स चाइल्ड के एजुकेशन के लिए, ठीक है, गर्ल्स को पढ़ाने के लिए। Anything also that you want to know, ठीक है। जानकी लाल, अब जानकी लाल जो थे वो thank you very much master ji को थैंक यू कहते हैं, उनका धन्यवाद अदा करते हैं। What have I to do now, ठीक है, वो उनका धन्यवाद। तो मास्टर जी कहते हैं कि इसके अतिरिक्त भी कोई बात है क्या जो आप जानना चाहते हैं, ठीक है। उनसे पूछते हैं mister Sharma, you simply bring Vidya with her birth certificate to me. तो शर्मा जी कहते हैं, जो मास्टर साहब कहते हैं वो कहते हैं कि वो आप सिर्फ विद्या को के साथ उसका बर्थ सर्टिफिकेट ले आइए, ठीक है। Janaki Lal master ji, you means my ration card. Janaki Lal कहते हैं मास्टर जी आपका मतलब है कि मैं अपना राशन कार्ड ले आऊं। तो मिस्टर शर्मा कहते हैं नो नहीं, the one that you got on Vidya's birth from panchayat. तो कहते हैं जब विद्या का जन्म हुआ था तब जो सर्टिफिकेट आपको प्रमाण पत्र जो आपको पंचायत से मिला था उसे आप ले आइए, उसका जन्म प्रमाण पत्र विद्या और विद्या को। Janaki Lal with tear in his eyes, तो जानकी लाल अपनी आँखों में आँसू लिए हुए touch mister Sharma feet, mister mister जो शर्मा थे मास्टर जी उनके पाँव छूते हैं। मास्टर साहब you have fulfilled my Vidya's dream, वो कहते हैं मास्टर जी आपने मेरी विद्या के सपने पूरे कर दिए, ठीक है। फुलफिल मतलब पूरा करना, ड्रीम कहते हैं सपने को।
Vidya gets ready for school in great excitement, और बहुत खुशी से, ठीक है, बहुत उत्तेजित उत्तेजित होके खुशी खुशी वो स्कूल के लिए तैयार होती है। विद्या कौन तैयार होता है? विद्या। देखिए कितनी खुशी दिख रही, खुश दिख रही है बच्ची स्कूल जाने के लिए, ठीक है। Her parents are equally happy, और विद्या के ही समान उसके माता पिता भी उसको स्कूल भेजने के लिए बहुत ज़्यादा प्रसन्न हैं। They see her off to school, उसे स्कूल भेजने के लिए जैसे विद्या बहुत खुश दिख रही है वैसे उसके माता पिता भी बहुत खुश हैं। विद्या बाय माँ बाय बापू, वो अपने माता पिता को बाय बाय बोलती है, विदा लेती है, अलविदा लेती है स्कूल जाने के लिए। The parents wave their hand in her response, और उसके जवाब में उसके माता पिता भी हाथ हिलाकर उसे विदा करते हैं। विद्या ओह हाउ नाइस, विद्या कहती है ओह कितना अच्छा है। सो मैनी फ्रेंड्स, वो कहती कितने सारे दोस्त अब मुझे मिल जाएंगे। It's my Dream School, ये मेरे सपनों का विद्यालय है, ठीक है। तो आई होप ये चैप्टर का आपको कैसा लगा आप बताइएगा कमेंट करके। और ये वीडियो बहुत बड़ा हो गया है, इसका, इसके जो क्वेश्चन आंसर है और इसके जो आपके ग्रोसरी वाले ये जो हार्ड वर्ड हैं इनको हम नेक्स्ट वीडियो में कर लेंगे, ठीक है। Thank you all of you, thank you for watching. आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।